जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा में पैट्रोलिंग के दौरान उत्तराखंट का एक लाल और शहीद हो गया यमुना प्रसाद पनेरु कुमाउं रेजिमेंट की छटी बटालियन में सूबेदार थे पैट्रोलिंग के दौरान वह शहीद हो गये 49 वर्षिय पनेरु तीन भाई थे बड़ा भाई पोस्ट मास्टर है जबकि छोटा भाई बन विभाग में कार्यरत है उनकी एक छोटी बहन भी है यमुना प्रसाद पनेरु अपने पीछे भरा पूरा परिवार छोड़ गए हैं उनके पत्नी सहित परिजनों का रो रोकर बुरा हाल है उनके दो बच्चे हैं एक साथ वर्षिय लड़का और एक तीन वर्षिय चोटी बेटी है उनके शहीद होने की खबर जैसे ही क्षेत्र में पहुँची पूरा माहौल गमगीन हो गया कुमाउ रेजिमेंट के यमुना प्रसाद पनेरू पहले से जवान थे जिन्होंने माउंट एवरेस्ट फतह की थी वहीं शहीद होने की खबर सुनकर भीमताल विधायक राम सिंग खेडा उनके गोरा पड़ाव स्थित आवास पर पहुँचे और दुखी परिवार को सांत्वना दी उन्होंने इसे देश ही नहीं उत्तराखंड के लिए भी एक अपुरनीयक शती बताया है पूरा भीमताल विधान्स वाचेत्र और पूरा उत्राखंड आज गमगीन है कि जो हमारे यह मुना ने देश की लिए अपने को कुर्बान किया है अपने को आज उसके सहीद होने कि जैसे पूरा हम लोग सब गमगीन है लेकिन मेरा भारत सरकार से आग रहे है एक के बाद एक उत्राखंड के जाहितर हमारी जो बॉडरों में देश सेवा कर रहे हैं वो सहीद हो रहे है तो पाकिस्तान की नाकाब हरकतों के खिलाब सरकार को कदम कुछ उठाना चाहिए और मैं तो भारत सरकार से माननी परजानमंतरी जी से ग्रह मंतरी जी से आगरे करूँगा जि इनका बड़ा एक भाई है और एक छोटा वाई है यह बीज के भाई है जो कल सहीद होगे देश के लिए यह शिक्षुकमाव रेजिमेंट में थे और यह सुवेदार की पत्कत है अभी परजैनल में इनका नाम है इमना परसाद पनेरू उमर इनकी अभी 38 सम्तिंग है दो ब अच्छा है इनके पहला लड़का है जिसकी एज सम्तिंग एट एर है और दूसरे नमर की लड़की है जिसकी उमर फोर्ट एर करीब होगी पिता जी और भाई पिता जी इनके स्वर्गवाशी है वो भी 2002 में